आज हम देखेंगे त्रिबुच की भुजाओं की मापो की योग और व्यवकलन से सम्बंदित गुण के कुछ उधारण क्या निम्नलिखित मापों से एक त्रिबुच बनाया जा सकता है? हम जानते हैं कि त्रिबुच की किन्धी भी दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से बड़ा होता है चलिए इस समझ का यहां प्रयोग करें अगर हम 12 cm और 10 cm को जोडते हैं तो प्राप्त परिणाम 22 cm, 8 cm से बड़ा है अगर हम 12 cm और 8 cm को जोडते हैं तो प्राप्त परिणाम 20 cm, 10 cm से बड़ा है इसी तरह अगर हम 10 cm और 8 cm को जोडते हैं तो प्राप्त परिणाम 18 cm, 12 cm से बड़ा है तीनों स्थितियों को देखकर हम कह सकते हैं कि हम दिये गए मापों के आधार पर एक त्रिपुज बना सकते हैं जरा सोचिये दिये मापों से एक त्रिपुज बनाया जा सकता है या नहीं यहाँ ग्याद करने के लिए क्या यहाँ जरूरी है कि हम तीनों स्थितियों के जाज करें सोचिये सोचिये चलिए हम बताते हैं यहाँ आवश्यक नहीं हैं अगर हम छोटी दो बुजाओं की मापों का योग करते हैं और उसकी तुलना सबसे लंबी बुजा के माप से करते हैं तब भी हम यहाँ पता कर सकते हैं कि हम एक त्रिपुज बना पाएंगे या नहीं अगर छोटी बुजाओं की मापों का योग लंबी बुजा की माप से बड़ा होगा तो यह दर्शाता है कि हम दिये मापों के उप्योग से त्रिबुज बना सकते हैं लेकिन अगर छोटी बुजाओं की मापों का योग लंबी बुजा के माप से छोटा होगा, तो यह दर्शाता है कि हम दिये मापों के आधार पर एक त्रिबुच नहीं बना सकते। जैसे यहां हम देखते हैं कि छोटी बुजाओं की मापों का योग है 10 cm दन 8 cm बराबर 18 cm और सबसे लंबी बुजा है 12 cm चूकि यहां 18 cm बड़ा है 12 cm से, इसलिए हम कह सकते हैं कि 12 cm, 10 cm और 8 cm की मापों से त्रिबुच बनाया जा सकता है। अगला उधारण, निम्न लिखित में से त्रिबुच की तीसरी बुजा की माप क्या होगी जिसकी दो बुजाओं की माप है 15 cm और 22 cm। जैसा कि आपको याद होगा, त्रिबुच की दो बुजाओं की मापों का योग तीसरी बुजा की माप से अधिक होता है लेकिन दो बुजाओं की मापों का व्यवकलन तीसरी बुजा की माप से कम होता है। यहां द्रिबुच की दो बुजाओं की मापों का योग है 15 cm धन 22 cm बराबर 37 cm इसलिए तीसरी बुजा की माप 37 cm से कम होना चाहिए इसलिए तीसरी बुजा की माप 38 cm नहीं हो सकती यानि कि option 4 दिये सवाल का जवाब नहीं हो सकता हम यह भी देखते हैं कि द्रिबुच की दो बुजाओं का व्यवकलन है 22 cm पर 15 cm बराबर 7 cm इसलिए तीसरी बुजा की माप 7 cm या इससे कम नहीं हो सकती यानि कि option 2 और option 1 भी दिये सवाल का जवाब नहीं हो सकता जैसा कि आप जानते हैं तीसरी बुजा की माप दो बुजाओं की मापों के व्यवकलन से अधिक लेकिन इनकी योग से कम होना चाहिए इसलिए अगर माप 7 cm से बड़ा लेकिन 37 cm से कम होगा तो ही हम एक त्रिबुच बना पाएंगे आप्शन 3 में हमें त्रिबुच की तीसरी बुजा की माप 12 cm दी गई है चुकि 12 cm साथ से बड़ा है लेकिन 37 cm से कम है इसलिए इस माप के साथ हम एक त्रिबुच ज़रूर बना पाएंगे यानि कि दिये सवाल का सही जवाब है आप्शन 3 आज हमने सीखा त्रिबुच की बुजाओ की मापो के योग और व्यवकलन से संबंदित गुण के कुछ उधारन अगले वीडियो में इससे संबंदित कुछ मित्यधारनाएं देखेंगे